इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। CTD-T AM 6.25 40/5 tablet दवाओं से मिलकर बना है, जिसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में तब किया जाता है जब कोई एक दवा असर नहीं कर रही होती है। यह उच्च रक्तचाप को कम करने में मदद करता है, जिससे भविष्य में दिल का दौरा और स्ट्रोक की संभावना कम हो जाती है। CTD-T AM 6.25 40/5 tablet को खाने के साथ ही लेना चाहिए। खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रति कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। इस दवा को तब तक लेते रहना महत्वपूर्ण है जब तक कि आपका डॉक्टर आपको न कहे। इसमें एक मूत्रवर्धक यानी कि पानी की गोली होता है और यह आपको अधिक पेशाब करेगा, इसलिए बिस्तर पर जाने के चार घंटे के भीतर इस दवा को लेने से बचना सबसे अच्छा है। इस दवा का अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से इस दवा का प्रयोग करें, भले ही आप अच्छा महसूस करें। उच्च रक्तचाप के आमतौर पर लक्षण नहीं होते हैं और यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपको दिल का दौरा या स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में टखने में सूजन, सिरदर्द, चक्कर आना, थकान और स्वाद में बदलाव शामिल हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि इनमें से कोई भी आपको परेशान करता है या खराब हो जाता है या दूर नहीं होता है। मांसपेशियों की कमजोरी, शुष्क मुंह और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय खूब सारे तरल पदार्थ पिएं। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किडनी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, विशेष रूप से वे जो उच्च रक्तचाप या हृदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित रूप से अपने रक्तचाप, गुर्दा समारोह, इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर और रक्त शर्करा के स्तर की जांच करवानी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।